Subjection का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Subjection का अर्थ होता है अधीनता, यानी कि किसी चीज़ के अधीन होना। परवशता, परवशता मतलब किसी दूसरे के वश में होना या किसी दूसरे के अधिकार में होना या किसी दूसरे के अधीन होना, यानी वश में होना, काबू में होना। या फिर इसका अर्थ हो सकता है आधिपत्य। आधिपत्य और इन तीनों शब्दों का लगभग एक ही मतलब है कि किसी दूसरे व्यक्ति के या किसी दूसरी सरकार के या किसी दूसरे देश के या किसी भी कानून के अधीन होना या उसके वश में होना या उसका उस पर आधिपत्य होना। आधिपत्य मतलब अधिकार होना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि लोगों ने अपने अधिकारों और स्वतंत्रता की दमनकारी अधीनता के खिलाफ विद्रोह किया, तो आप कहेंगे the people revolted against the oppressive subjection of their rights and liberties. The people revolted against the oppressive subjection of their rights and liberties. या अगर आप ये कहना चाहें कि महिलाओं के साथ असमान व्यवहार एक लंबे समय से चला आ रहा मुद्दा रहा है जिसे संबोधित करने के लिए कई लोग काम कर रहे हैं, तो आप कहेंगे the subjection of women to unequal treatment has been a long lasting issue that many are working to address. The subjection of women to unequal treatment has been a long lasting issue that many are working to address.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।